हलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सभी मैं रियार अठोड एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ यूपी एक्जैंस वाल यट्यूब चानल पर और यह उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और स्टड़ी आप लोगों की काफी अच्छी चल रही होगी आज का हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो जनगणना 2011 ठीक है तो 2011 के संसस के उपर हम लोग डिसकुशन करेंगे और जित्ती भी संभावना हो सकती है या जिस भी तरीके से कुश्चन आपका बन सकता है उन सब पर हम लोग डिटेल में डिसकुशन करेंगे पहले आप लोगों के लिए थियोरी है थोड़ा सा थियोरी को इत्मिनान से समझेगा पांस से साथ मिनट और उसके बाद हम MCQ करने वाले है ठीक है तो क्योंकि थियोरी से आपका थोड़ा सा कॉंसेप्ट क्लियर हो जाएगा फिर जब आप MCQ करोगे तो आपको चीजों को समझने में आसामनी होगी तो शुरू करते हैं, शुरू करते हैं, शुरू करते हैं क्योंकि आप सब जानते हैं कि पढ़ते और सीखते हम लोग बहुत कुछ है और समय हमारे पास जो होता है वो बहुत कम होता है आज वाला सेशन थोड़ा सा बड़ा हो सकता है क्योंकि number of questions जादा है और plus theory भी है अब सबसे पहले हम लोग बात करते हैं census या फिर जब हम बात करते हैं जनगना के बारे में तो मुगल काल में अबुल फजल द्वारा रचित आईने अकबरी 1595-96 में जनगना का उलेक मिलता है अगर आप census की बात करोगे तो सबसे पहले आपको जो census के बारे में देखने को मिलेगा वो कहाँ पे देखने को मिलेगा तो अबुल फजल द्वारा रचित आईने अकबरी में आप census के बारे में पढ़ोगे next point हमारा क्या रहा है कि Sweden में 19, sorry Sweden 1749 में पहली बार आधुनिक विश्व में जणगणना कराने वाला देश बनता है या फिर अगर हम बात करता है कि census कराने वाला पहला देश कौन सा है Sweden कब तो 1749 में अमेरिका 1990 में दश्किय जणगणना की शुरुवात करने वाला पहला देश बनता है दश्किय का मतलब होता है 10 साल हमारे हाँ भी तो 10 साल में ही होती है जैसे पहली 1951 में होती है फिर 61, 71, 81, 91, 2000 और 2011 अभी 2021 वाली होनी थी लेकिन COVID की वज़े से हुई नहीं है ना तो डिले हो गया आगे चलते हैं भारत में जणगणना की शुरुवात 1872 में Lord Meo के कारे काल में हुई थी लेकिन अगर हम नियमित जणगणना की बात करेंगे तो भारत में नियमित जणगणना के शुरुवात 1881 में Lord Ripon के कारे काल में शुरू होती है स्वतंतर भारत की पहली जणगणना 1951 में होती है और उस समय जो जणगर्णा आयुक्त थे इनका नाम याद रखेंगे आप सभी आरे गोपाला स्वामी या आरे गोपाल स्वामी जैसे हम कहते हैं कि 2011 वाली जणगर्णा के जणगर्णा आयुक्त पहुंते तो आपके अतरवम चंद्रमौली सर थे तो ठीक इसी तरीके से 1951 मे जो जणगर्णा होती है तो आरे गोपाल स्वामी आपसे पूछा जाता है कि स्वतंतरता के बाद जो सबसे नस्दीक वाली जणगर्णा है ये कब होती है तो माम 1951 में ये होती है भारत में नियमित जणगर्णा 17 परवरी 1881 रिपन के टाइम पर होती है जणगर्णा आयु हुई है वो 15 वाली है आप सबको यह याद होना चुई है कि जो 2011 वाली सेंसस थी यह कौन से नंबर की थी तो यह थी माम 15 वाली लेकिन आप यह याद रखेंगे कि स्वतंत्र भारत की कौन सी जनगणना है तो स्वतंत्र भारत की हो जाएगी सात्वी थेक है सेवंथ वाला अच्छा सेवंथ वाली कैसे हुई 1951, 61, 71, 81, 91, 2001 और 2011 ठीक है चलो उसके बाद 21 विश अताबदी की ये दूसरी जंगर्णा है यानि 21st century की अगर हम बात करेंगे तो ये second वाली जंगर्णा हो जाएगी पहली वाली 2001 में हुई थी 2001 के बाद second वाली कब होती है 2011 तो ये point भी आपको क्या रखना है याद रखना है आचा जंगर्णा क्या अगर हम प्रशासनिक स्वरूप देखते हैं तो ये कौन से ministry के अंतरगत आएगा तो माम ministry of home affairs या फिर हम कह सकते हैं कि गरहम अंतराले समीधान की सातवी अनुसूची के तहत ये संग सूची का विश है और आपको article कौन सा देखने को मिलेगा जंगर 48 census act और 2011 के जो जंगर्णा आयुक्त थे या फिर संगर्णा आयुक्त थे इनका नाम क्या होगा तो डॉक्टर सी चंद्रमॉली और जो 2022 में census होनी थी एक्चुमें 2000 किस में होनी थी फिर था कि 2022 में हो जाएगी उसके बाद हम लोगों को ने गा कि चलो 23 में तो होई जाएग या फिर हम बोल सकते हैं मोटो क्या था? Our senses, our future भारत में कुल अगर हम देखें 6,40,930 जो है वो गाउं है जहां देश के 68.9% जनसंक्या जो है वो निवास करती है ठीक है? इतना आपको क्या रखना है? याद रखना है ठीक है? 6,40,930 ग्राम है और अगर हम population का बात करें तो 68.9% जो जनसंक्या है वो यहां पर निवास करती है अच्छा वर्तवान में भारत की जनसंक्या के दशकिया व्रद्धिदर 17.70% है जबकि वार्शिक व्रद्धिदर 1.64% है दशकिया का मतलब क्या हो गया? कि जहां पर मतलब की census हुआ 2001 में 2001 के बाद ये जो जनगरना होती ह गए है ये कब होती है, मैं 2011 में तो इसको क्या कहते हैं दशकिया व्रद्धिदर कितनी थी 17.70% लेकिन जब हम बात करते हैं वार्शिक व्रद्धिदर, वार्शिक का मतलब क्या हो जाएगा? माल लेते है 2001 में जनगरना होई तो लेकिन 2002 में भी तो जनसंग्या बढ़ी होग 2004 में जनसंख्या बढ़ी होगी तो इसको क्या क्यते है वार्षिक व्रद्धीदार यानि एक वर्ष में जो व्रद्धी हुई है उसको कहा जाएगा वार्षिक व्रद्धिदार तो वर्तमान में भारत की जनसंख्या और Union Territory, देखो, चाहें आप State में compare करो, चाहें आप Union Territory में compare करो, जो टॉप पर रहा है, जनसंक्या व्रद्धी में, वो रहा है दादर और नागर हवेली, कितना % इसने अपने इहां पर increase किया है population को, तो 58.58%, सेकेंड की अगर हम बात करते हैं, दमन और दीव, 53.76%, और Union Territory देखें, न पूछा, उसने Simple State आपसे पूछा, तो answer क्या बनता है, आपका में घाले, ठीक है, अगर हम proper state के बात करेंगे, तो में घाले, कितना % 27.95%, और उसके बाद अरुनाचल परदेश, 26.03%, और अगर हम overall की बात करेंगे, तो overall में answer आपका क्या बनेगा, दादर औ और नागर हवेली 58.88%, नेस्ट स्लाइड पर हम लोग चलते हैं, नियूनितम दश्किया जनसंख्या वरधिदर वाले, पांच राज्य या केंदर शाशित प्रदेश, अगर हम बात करते हैं, कि जब हम lowest की बात करेंगे, यानि कि सबसे कम जहां पर जनसंख्या वरधिदर द ठीक है, तो ये रिनात्मक हो जाएगा, यानि कि नेगिटिव में चला जाएगा, तो नागालेंड 0.58% ये रिनात्मक रहा है, उसके बाद के बाद के अगर हम बात करते हैं, तो सबसे कम केरला हो जाएगा 4.91%, ठीक है, overall अगर आप देखोगे, तो नागालेंड, नागाले अगर हम बात करते हैं, तो 6.86%, और अगर हम गोवा की बात करते हैं, तो 8.23%, हमें ये याद रखना है, नागालेंड, माइनस में है, फिर क्यारला, सबसे कम ब्रदिदर हो जाएगा, लक्षदीब यूनिन टरिटरी में, उसके बाद अगर अगर आपका क्या हो जाएगा, ग किस करोड हमारी क्या थी? जनता थी 2011 में, जिसमें से अगर हम मेल की बात करते हैं, तो मैं 62 करोड तो केवल और केवल क्या थे? मैं मेल थे, अगर हम फीमेल की बात करेंगे, तो 58 करोड आपको क्या देखने को मिलती हैं? फीमेल देखने को मिलती हैं, ओवरॉल जनसंक्या का 51 47.47% आपको मेल देखने को मिलेंगे 48.53% आपको फीमेल देखने के लिए मिलती है 0-6 साल के जो बालक बालिकाई होती है उनका पॉपलेशन क्या रहा है तो लगभग लगभग अगर हम देखें तो 16 करोड के आसपास ठीक है 13.60% यह आपको क्या होना चाहिए पता होना चाहिए अर्बन परसंटेज की अगर हम बात करते हैं यानि कि जो नगर ये प्रतिशत्ता है वो कितनी थी 31.10% अच्छा परसंटेज की अगर हम ग्रोथ रेट की बात करें ग्रोथ रेट मैंने आपको अल्रेडी बता है जब हम दश्किय व्रद्धी दर की बात करते हैं दस साल में हम लोगोंने कितनी व्रद्धी करी 2001 से ले करके 2011 तक तो आंसर आपका क्या बनता है 17.70% वहीं अगर हम एन्वल ग्रोथ रेट की बात करता है यानि एक साल में हमने जो ग्रोग किया है वो कितना किया है 1.64% अगर हम ओवराल लिटरिसी की बात करेंगे या साक्षरता की बात करेंगे भारत की तो वो कितना परसंट रहा है तो माँ वो रहा है 74.0% अगर यहां पर भी हम काटेगराइज करते हैं जैसे male literacy की बात करेंगे तो पुरु शाक्षर्ता पुरु शाक्षर्ता कितनी है 82.04% वही अगर हम female literacy की बात करते है तो 65.46% बागी सबसे ज़ाधा पूछे जाने वाला question है लिंगानुपात या फिर भारत का sex ratio क्या रहा था 2011 में तो मैं 9.43 अब आप सबको बताना है कि UP का sex ratio जो है ये क्या रहा था भारत का sex ratio 9.43 ठेक है और literacy भी आपको क्या होने चाहिए पता होने चाहिए अच्छा top sex ratio वाले जो state है या फिर हम बात करेंगे कि सिर्ष लिंगानुपात वाले राज्य कौन-कौन से है तो मैं आप जानते है केरल अच्छा लिंगानुपात हम निकालते क्या से है तो 1000 पुरूशों पर महिलाओं की जो संख्या है उसे को क्या कहा जाता है लिंगानुपात तो अगर हम बात करते हैं 1000 male पर female की संख्या कितनी है केरल में तो मैं 1084 तो टॉप पर कौन हो गया क्यारला ठीक है सेकंड की अगर हम बात करते हैं तो सेकंड पर हो जाएगा आपका तमिल नाडू थर्ड की अगर आप बात करोगे तो थर्ड पर हो जाएगा आंदरपरदेश और फूर्थ पर कौन हो जाएगा चत्तिसगर लेकिन हमें तो यही याद रखना है कि टॉप पर कौन है अगर हम मिनिमुम की बात करेंगे कि सबसे कम सेक्स रिशो किसका रहा है तो सबसे कम सेक्स रिशो रहा है हर्याना का 879 यानि कि यहां पर 1000 पूरुषों पर महिलाओं की संख्या कितनी है 879-879 2 पर जम्मू कश्मीर 889 3 पर सिक्किम 890 4 पर पंजाब 895 और UP की अगर हम बात करते हैं तो हम UP का sex ratio रहा था 912 हमें अपना आंसर यहीं मिल गया तो एक तो top पर कौन हो जाएगा क्यारला और जब हम सबसे कम की बात करेंगे कि सबसे lowest sex ratio कहा करा है तो माम हरियाना का हरियाना का कितना रहा है तो 879 अचा top sex ratio union territory अगर आप से particular UT के बारे में बात करी जाए कि union territory में top पर कौन था तो माम आंसर बनेगा पूडुचेरी कितना 1037 वहीं अगर हम second पर बात करते हैं तो लक्षवदीब कितना 947 यह तो top हो गया अचा फिर तो हमें lowest भी तो पता होना चेह कि सबसे कम sex ratio जो है यह कौन से union territory का रहा तो आंसर बनेगा दमन दीव कितना 618 यानि कि जब हम दमन दीव की बात करेंगे 1000 पूरुशों पर यहां पर महिलाओं की संख्या कितनी है 618 चेक है कि जिले तो अगर हम जिलों में सबसे अच्छा sex ratio देखते है तो वो आपको देखने को मिलेगा माहे और माहे district कहां है कितना है यहां का sex ratio तो माम 1176 यानि कि 1000 पूरुशों पर महिलाओं की संख्या कितनी है 1186 और जब हम second की बात करते है Almuda Almuda कहां का है उत्रा खंड का 1139 यापर आपको महिलाएं देखने को मिलती है 1000 पूरुशों पर अच्छा minimum sex ratio in two district यानि कि सबसे कम जो sex ratio है वो किस district का रहा है तो ध्यान रखेंगे दमन ये कहां का हो जाएगा दमन और दिव कितना 533 और second पर हो जाएगा लेह लदाक कहां का जम्मू कश्मीर का 583 बेटाजी ये जो union territory बने है वो तो 31 October के बाद बने है 31 October 2019 लेकिन हम बात कर रहे है कबकि 2011 की ठीक है ये बात आप याद रखेंगा तो अगर हम बात करते है लेह लदाक सेक्स रेशो इंदा एज ग्रूप ओफ 0 से 6 साल के जो बालक बालिकाएं होते है उनमें टॉप पर कौन है सेक्स रेशो में तो मैम आंसर बनेगा अरुनाचल परदेश 972 है अरुनाचल परदेश का और second की अगर हम बात करते है यह तो हमारा हो जाएगा इस्टेट को लेकरके लेकिन हम यूनिन टेरिट्री के बारे में भी तो डिस्कस करते हैं तो ध्यान रहिएगा यूनिन टेरिट्री की अगर हम बात करेंगे तो टॉप टू और लवेस्ट टू सेक्स रेशो वाले जो union territories हैं वो कौन कौन से है तो UT में सबसे अच्छा sex ratio 0 से लेकर के 6 वर्ष तक के बालक बालिकाओं का तो ये हो जाएगा अंडबान निकोबार में 968 यानि कि 1000 बालकों पर 968 यहां पर क्या है बालिकाएं है और वहीं अगर हम पुडुचेरी की बात करते हैं तो 967 967 यहां का क्या हो जाएगा sex ratio हो जाएगा अच्छा lowest की अगर हम बात करें तो lowest में कौन है नाम देश की राजनानी दिल्ली अगर हम दिल्ली की बात करते हैं एक हजार बालकों पर बालिकाओं की संख्या कितनी है यहां पर 871 और सेकिंड की अगर हम बात करते है चंडिगड चंडिगड का sex ratio कितना हो जाएगा बालिकाओं का 880 जो 0 से लिकर के 6 वर्ष के होते है उनका अब आज का पहला गोश्चन आप सभी के लिए इटमिनान से देखिएगा क्वेश्चन आप से कह रहा है कि भारत में नियमित और वज्ञानिक तरीके से जणगडना किस वर्ष शुरू हुई अगर हम बात करते हैं नियमित जणगडना जो शुरू होती है भारत में वह कब होती है तो माम वह होती है 1881 में आप्शन हमारा से बिलकूं ठीक है वैग्यानिक तरीके से पहली बार जणगडना 1881 में लॉड रिपन के शाशलकाल के दौरान जो है वह शुरू होती है 2011 की जणगडना स्वतंत्र भारत की कौन सी क्रम की जणगडना थी तो देखो स्वतंत्र भारत मैंने बात करी न आपको आफ्टर इंडिपेंडनेस तो पहली कब होती है 1951 में फिर उसके बाद 51 के बाद कब होगी 51 के बाद हो जाएगी आपकी हैं बात करते हैं तो 2011 2001 और उसके बाद आपका क्या हो जाएगा 2011 तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 आंसर क्या हो जाएगा 7th option आपका सी बिलकुल correct है 2011 की जणगडना के अनुसार भारत में निमनलिखित राज्य में से सबसे अधिक जनसंक्या घनत्ववाला राज्य कौन सा है population density मतलब कि कम area में जदा लोग रहते हैं तो सबसे वैसे अगर पूछा जाएगे सबसे जदा जनसंक्या कापरव वो तो UP में है लेकिन आप यहाँ पे शब्द को ठीक से पढ़ना जनसंक्या घनत्ववाला राज्य कौन सा हो जाएगा तो मैं यह होगा बिहार option आपका बे बिल्कुल correct answer next question देखिएगा 2011 की जनगर्णा के अनुसार प्रतीशत में भारत की साक्षर्ता दर कितनी थी तो अगर हम literacy rate की बात करेंगे साक्षर्ता दर तो भारत की साक्षर्ता दर किती रही है 74.04% मैं आप आलरेड़ी इस question को क्या कर चुके हो बता चुके हो आगे बढ़ते हैं next की तरफ जनगर्णा कितने वर्ष में एक बार होती है तो हम सबको बता है कि मां 10 साल में जनगर्णा एक बार होती है option आपका सी बिलकुल ठीक है 2011 की जनगर्णा के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है अब ये question आपने वैसे तो नहीं पढ़ाया थियोरी में लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि सिक्किम की जनसंख्या है वो सबसे कम है तो answer आपका क्या बनता है सिक्किम option हमारा बी बिलकुल ठीक है next question है निमनलिकित में से कौन सा प्रदेश जिसके जनसंख्या वरद्धिदर जनगर्णा 2011 के अनुसार नकारात्मक रही है मैंने कहा ना कि जिसके जनसंख्या नेगटिव में आपको देखने को मिलती है तो आपने क्या कह था हम negative nagaland तो answer क्या बनेगा nagaland झेधैं जनगर्णा 2011 के अनुसार किस रज्य की दश्किया जनसंख्या वरद्धिदर अगर हम बात करते हैं दश्किया दश्किय का मतलब क्या हो जाएगा, तो मैंने तुम्हें क्या कहा था, मैंने कहा था, दस सालों में जिसने सबसे सद अपने यहां जनसंग क्या बढ़ाई है, तो मेघाले है, मद्य प्रदेश, विहार है यह 36 गड़े, तो मैं आप आप अलरेड़ी बता चुकी थी, मेघाले, अगर हम बात करते हैं, तो 25.10%, आगे चलते हैं, 2011 की जनगर्णा के अनुसार मेघाले ने, 2001 से 2011 के दोरान उच्चतम दश्किय विकास दर, यानि कि 27.8 प्रतिशत जो है, वो दर्च करी, हाला कि अगर हम सभी राज्यों और केंदर्शाषित प्रदेशों के तुलना करते हैं तो दादर और नागिर हवेली द्वारा उच्चतम दश्किय व्रदी दर्च करी गई, कितनी 55.50%, सबसे कम विकास दर की अगर हम बात करते हैं, तो नागालेंड की नहीं नकारात्मक, ठीक है, उसके अलावा कितना है, केरल 4.86%, भारत में निमनलिकित में से किस राज्य में अधिक तम अनुसोच्य जाती आपको देखने को मिलती हैं, तो अगर हम बात करते हैं, सबसे जदध Rubicon, तो सबसे जदध tempo भाप्र पर मिलते हैं, उत्तर प्रदेश में, लगबग अगर हम देखते हैं, 21. omnakh mat a बहारे और उसके बाद वेस्ट बैंगॉल्र उसके बात तमिल आपको 16.6% आपको जन्ता देखने को मिलते है ओवर अगर हम SC को देखते हैं तो उसमें से UP में आपको कित्ती देखने को मिलते है 16.6% और अगर हम UP की population के हिसाब से देखें तो UP की 20.69% आबादी ऐसी है जो की SC की है अभी लगबग हम लोग जो पढ़े थे 19 करोड के आस पास पढ़े दे तो उसमें से total SC आपको कित्ते देखने को मिलते हैं तो 20.69% दोनों पॉइंट आपको समझ जाएंगे मैं ऐसा बान के चल रही हूं यहां पे लिखा है कि उत्तर प्रदेश में भारत की SC आबादी का 16.6% है अगर हम इंडिया से compare करते हैं तो UP में 16.6% है लेकिन हम UP में ही अगर compare करें तो कितना हो जाएगा 20.69% उत्तर प्रदेश के सीतापुर जिले में अधिक्तम SC आबादी है उत्तर प्रदेश के बागपत जिले में नियूंतम SC आबादी है सोन भदर की अगर हम बात करेंगे तो सोन भदर में आपको कौन देखने को मिलते हैं ST 2011 की चुनगर्णा के अनुसार भारत में सबसे कम शहरी आबादी वाला राज्य कौन सा है तो यानि कि यहां के अधिकांश जो लोग है वो ग्रामीन एरिया में रहते हैं शहरों में कम रहते हैं तो शायद मैंने आपको सुबह वाली morning 7am वाली क्लास मों भी बहुत बार कराया य हिमाचल परदेश 10.03% ही जनता ऐसी है जो की शहर में रहना पसंद करती है या जो की शहर में रहती है बिहार की अगर हम बात करेंगे 11.29% जनता ऐसी है जो की शहर में रहती है यह शहर में रहना पसंद करती है अगला कोशन है 2011 की जंगना के नुसार ग्रामीन भारत में लि लिंगानुपाद की बात करते हैं, तो यहां पर पूछा है कि लिंगानुपाद 2011, फाइनल डिटा के अनुसार लिंगानुपाद क्या रहा था, तो मैं हम आप आप पर अल्रेडी बता चुके हैं, 949, 949, नेक्स देखिएगा, 2011 की जणगर्णा के अनुसार, ग्रामीन का जो लिंगानुपाद रहा, और शहरों की अगर हम बात करते हैं, तो 929, 929, 2011 की जणगर्णा के अनुसार, निम्ण में से कौन सी भारत की, सबसे अधिक बोली जाने वाली लांग्वेज है, लोग सबसे जादे जिस लांग्वेज को बोलते हैं, तो लगबग 40% से अबाव जो लोग है, वो किसको बोलते हैं, हिंदी को बोलते हैं, हिंदी को पढ़ते हैं, हिंदी को लिखते हैं, जणगर्णा 2011 के अनुसार कि संगशाषित प्रदेश की जनसंख्या व्रद्धिदर सबसे कम हैं, लक्षदीप, अंडमान निकबार, दिल्ली, चंडिगर्ण, मैं आप बता चुके हो लक्षदीप, तो आंसर आपका क्या बनता है, ऑप्शने लक्षदीप, और कितना भारत की 2011 के जणगर्णा के अनुसार, साथ वर्ष, और उससे अधिक आयू का वेक्ति, जो किसी भी भाषा में समझ के साथ पढ़ और लिख सकता है, साक्षर बना जाता है, तो हम साथ वर्ष, एज क्या होने चाहिए उसकी साथ वर्ष, next question है, 2011 के जणगर्णा के अनुसार, भारत में मुसल्मान लोगों का कुल परसेंटेज कितना रहा है, अगर हम मुसलिम लोगों को देखते हैं, तो कितना परसेंटेज देखने को मिलेगा, 14.2%, 2011 के जणगर्णा के अनुसार, मुसलिम आबादी 17.22 करोड थी, जो देश की आ राज्य में इस्त्री और पूरुष साक्षरता में सबसे अधिक अंतर है, यानि कि अगर हम बात करेंगे, मेल लिटरसी और फीमेल लिटरसी, तो सबसे लंबा जो डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, वो देखने को मिलेगा, महरो राज्यस्थान, आप्शन आपका सी ब हम देखने को मिलेगी, 2011 की जणगंडा के आंकडो के अनुसार निम्न में से किस के इंदर्शाषित प्रदेश में महिला जनसंक्या, पुरुष जनसंक्या से अधिक है, अब बताओ जरा सारे के सारे, तो जब हम बात करते हैं कि according to 2011 की सेंस, तो इसके अनुसार किस के इंदर के इंदर्शाषित प्रदेश में महिला जनसंक्या, पुरुष जनसंक्या से आपको अधिक देखने को मिलेगी, माम आप अल्रेडी बता चुकी है, पुडुचेरी, आंसर हमारा क्या बनता है, option D, बिल्कुल, correct आंसर है, पुडुचेरी, हाना, 1037 यहां पर आपको महिला है देखने को मिलेंगी, 1000 पुरुषो पर, ठेक है, अगला कुशन है, चेतरफल की दृष्टी से भारत का सबसे चोटा किंदर्शाषित प्रदेश कौन सा है, तो according to area, लक्ष्यदीप सबसे चोटा union territory है, 2011 की जुनकरना के अनुसार निम ने लिकित में से कौन सा जुला, भारत सबसे अधिक साक्षर जुला, यह कुशन अच्छा है आप लोगों के लिए, अगर हम बात करते हैं, कि जहांके लिट्रेसी रेट सबसे अच्छी है, डिस्टिक के अगर हम बात करेंगे, तो आंसर बनेगा सेर्चिप और यह कहां का डिस्टिक है, यह मिजोरम का डिस्टिक अगर हम बात करें, सेर्चिप भारत के मिजोरम राज्ये का एक शहर है, शहरी तो पुच्छा है इनोंने, अच्छा, शहर आप बोल दो, यह साक्षर आप जिला बोल दो, तो शहर की अगर हम बात करते हैं, सेर्चिप, तो सेर्चिप भारत के मिजोरम राज्ये का एक शहर ह 2011 में जनगंडना के आंकडों की अनुसार सेर्चिप जिले में औसत साक्षरता 98.23% थी अगर हम एवरेज लिटरेसिक की बात करेंगे तो 98.23% आपको देखने को मिलती है 2011 की जनगंडना के अनुसार बाल लिंगा अनुपात प्रती 1000 पूरूशों पर कितना था तो अगर हम बात करते हैं बाल लिंगा अनुपात मैंने कहा था ना चोटे चोटे बिच्चे होते हैं अगर हम उनका सेंसर देखने कोशिश करें तो आंसर आपका क्या बनता है 919 यानि ऑप्शन आपका ए बिलकुल ठीक है 2011 की जंगर्णा में भारत का बाल लिंगा अनुपात 927 था जो कि 2011 में कित्ता हो गया घट करके 919 2011 की जंगर्णा के अनुसार आउनाचल प्रदेश में भारतिय राज्यों में सबसे अधिक बाल लिंगा नुपात 922 बता चुके हैं आपको जबकि हरियाना में आपको सबसे कम देखने को मिलेगा कितना तो भाई 834-834 चेतरपल की द्रिष्टे से भारत के टॉप 3 राज्य कौन से एरिया वाइस अगर हम देखे राजस्थान बध्य प्रदेश वार महराष्टो ऑप्शन अभी तक गाउं में रहने वाले भारतियों का प्रतिशत कितना है यहने कि कितनी पोसेंट ऐसी जनता है जो कि गाउं में रहना पसंद करती है तो मैं जब शेहरों में 30% रहते हैं तो गाउं में अगर हम लगबग लगबग देखते हैं तो 68.8% ऑप्शन आपका सी बिलकुल ठीक है अगर हम चाहें ग्रामीन की बात करें चाहें हम शेहरी की बात करें ओवर ओल अगर आप देखते हो तो आंसर आपका क्या बनेगा हरियाणा ऑप्शन आपका सी बिलकुल ठीक है हरियाणा बाल निंगानुपात 8.34 है फिर यूपी है 902 किरल 964 जम्मू कश्मीर 8.62 2011 की जनगर्णा की अनुसार भारत की पूरुष और महिला साक्ष्रता दर कित्ती है अगर मेल और फीमेल का लिटरिजी रेटम देखें तो 82.14% और 65.46% नेक्स देखिएगा भारत की जनगर्णा 2011 की अनुसार भारत में अनुसूची जनजातियों की संख्या का परसेंटेज कितना है तो यहाँ पर ओल्रीडी लिखा है शेड्यूल्ड ट्राइब आपको शेड्यूल्ड ट्राइब कितनी देखने को मिलती है तो 8.6% यानि ST की अगर हम बात करें तो 8.6% ऑप्शन आपका भी बिल्कुल करेक्ट आंसर है 2011 की जनगरना के अनुसार भारत का लिंगानुपात क्या रहा है तो 9.43 वुमें पर 1000 मैं ओल्रेड़ी आपको बता चुक है 940 ऑप्शन आपका यह बिल्कुल ठीक है ठीक है आई नाई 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 यह तो रुन हम यासे इसका आंसर डिया बिटा गलती से स्टेक वह गई अपकशन आप लोगोंस चुका बनाया था और अज का सेशन कैसा लोगा कॉमेंसियस में जरूँर कॉमेंट कर के की ठीक तबही MCQ पर जो है वो फोकस कर पाते हैं ठेक है तो आज के सेशन को हम लोग यहीं तक रखते हैं अपना ध्यान रखो स्वस्त रहो मस्त रहो हसते रहो खिल खिलाते रहो और ऐसी सीखते रहो मेरे साथ और हमारी पूरी टीम के साथ बाकी यह टेलीग्राम ग्रूप है PDF आपको यहां झाल झाल झाल